वह कौन थी जो हमेशा इंदरचंद के पीछे वह जहाँ भी जाता खड़ी मिलती थी? इस रहस्य को जानने के लिए सुनिए यह लघुकथा व्यंग्य, जिसमें अंत तक जब आप सुनेंगे तब आपको जाकर पता लगेगा कि वो थी कौन। रचना इस प्रकार है। मनुष्य की सभी इच्छाएँ पूरी हो जाएँ तो वह देवता हो जाता है। मनुष्य की सभी इच्छाएँ पूरी हो जाएँ तो वह देवता हो जाता है। इंदरचंद अभी देवता नहीं हुआ था। उसकी कोरोना का टीका लगवाने की इच्छा अभी पूरी नहीं हो पाई थी। इंदरचंद अपने नगर के एक टीका केंद्र से दूसरे टीका केंद्र की ओर भागता फिर रहा था। टीके के लिए अफरा तफरी मची हुई थी। इंदरचंद पहले जिस टीकाकरण केंद्र पर गया, वहाँ पहले से ही लंबी लाइन लगी हुई थी। वह भी खड़ा हो गया। उसने देखा कि उसके पीछे वह खड़ी थी। उसने देखा कि उसके पीछे वो खड़ी थी। कुछ देर में यह पता चला कि यहाँ वैक्सीन ख़त्म हो गई है। इंदरचंद भागता हुआ दूसरे टीका केंद्र पर पहुँचा। वहाँ पर भी लंबी कतार थी। वह भी कतार में लग गया। वहाँ पर भी वह उसके पीछे खड़ी मिली। कुछ देर में इस दूसरे टीका केंद्र पर भी टीके के टोटे का पता चला। इंदरचंद हाँफता हुआ तीसरे टीका केंद्र पर आया। यहाँ पर भी वैसा ही हुजूम था। वह पंक्ति में जा लगा। यह क्या? उसने पीछे मुड़कर देखा, यहाँ भी वह ठीक उसके पीछे ही खड़ी मिली। या क्या देखता है कि उसने पीछे मुड़कर देखा, यहाँ भी वह ठीक उसके पीछे ही खड़ी मिली। इंदरचंद से रहा नहीं गया। उसने पूछ ही लिया, देवी, तुम कौन हो? मैं जिस भी टीका केंद्र पर जाकर लाइन में लगता हूँ, तुम भी वहीं पर आकर ठीक मेरे पीछे खड़ी हो जाती हो। वह हंसती हुई बोली, मैं इस आपदा काल में सर्वदा तुम्हारे पीछे खड़ी मिलूँगी, क्योंकि मैं तुम्हारी सरकार हूँ। क्या तुमने मेरा यह नारा नहीं सुना है कि सरकार कदम कदम पर आपके साथ है? इंदरचंद ने कहा, वह तो ठीक है मेरी सरकार, लेकिन क्या अभी तुम्हारा भी टीकाकरण नहीं हुआ है, जो तुम्हें भी हम आम आदमियों जैसा ही लाइन में लगना पड़ रहा है? वह बोली, टीका उपलब्ध होता तो मैं तुम्हारे पीछे नहीं, लाइन में सबसे आगे खड़ी मिलती।